Example eight. This example is most important example for eight marks. और ये एग्जाम्पल स्पेक्ट्रम की बुक का क्वेश्चन नंबर सिक्स है, तो आपने वहां से भी इसको देख लेना है। ये देखो हमारा ये स्पेक्ट्रम की बुक का क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। Seven x one square plus six x one plus five x two square, same है हमारा, तो यहाँ से आप इसको देख सकते हो। सो, ये एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है। जो हमने प्रीवियस एग्जाम्पल की थी सिक्स और सेवन, ये आपको शॉर्ट क्वेश्चन में आएगी, और जो हम अब एग्जाम्पल करने लगे हैं वो आपको एट मार्क्स में आएगी। तो इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट स्टेप क्या होता है, इसकी डायग्राम बनानी है। तो डायग्राम कैसे बनाएंगे, कंस्ट्रेंट्स को लेकर। तो इनको कंस्ट्रेंट्स को पहले पॉइंट्स पुट करके देखें कि हमारी कौन कौन सी लाइंस आ रही हैं। तो ये लाइंस बन गई हमारे पास। फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पे हम x को जीरो पुट कर दें, एक्स वन जीरो, तो एक्स टू की वैल्यू आ गई हमारे पास फाइव। ऐसी अगर एक्स टू को जीरो पुट कर दें तो एक्स वन की वैल्यू आ गई हमारे पास टेन। अब इस, इससे बनाते हैं, ये बन गया एक चीज। अगर एक्स वन जीरो हुआ तो एक्स टू की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास nine by minus three, that means minus three आ गई। ऐसे अगर हमारा x one x two zero हुआ तो ये बन गया zero, x one is equal to nine आ गया। तो ये हमारी एक और कंडीशन बन गई। तो इनको लेके हम डायग्राम बनाते हैं। पहले तो x one zero, x two five, zero five, तो जीरो फाइव ये आ गया। उसके बाद हमारा है ten zero, ten zero, ten कहाँ पे आएगा, x one ten, that means ये रहा एक्स वन टेन और ये जीरो, सो हमारा ये पॉइंट आ गया टेन जीरो। उसके बाद हमने लिया है zero minus three, zero minus three मतलब नीचे वाला क्वाड्रेंट, जीरो एक्स हमारा क्या है जीरो और वाई हमारा नीचे क्या होता है नेगेटिव माइनस थ्री, तो ये पॉइंट बन गया। उसके बाद नाइन जीरो, नाइन जीरो मतलब नाइन जीरो ये रहा, एक्स हमारा nine y zero, x axis पे वाई जीरो होता है, वाई एक्सिस पे एक्स जीरो होता है। यहाँ पे लिख लेते हैं ये जीरो और वाई एक्स एक्सिस पे वाई जीरो। तो हमारे पास इनको ज्वाइन कर दिया तो ये पॉइंट बन गया। अब ये पॉइंट कैसे निकालेंगे, इन दोनों को इक्वेशंस को सॉल्व करके, जो ये दोनों इक्वेशंस है ना इनको सॉल्व करके हमारा ये पॉइंट आ जाएगा forty eight by five, one by five.
इसको भी निकाल लेते हैं। अब यहाँ पे हमारा है x one plus two x two is equal to ten, x one minus three x two is equal to nine. सीधा नेगेटिव माइनस कर देते हैं, माइनस प्लस माइनस, तो ये वाला सीधा कैंसिल। अब इसको कंसीडर करेंगे, plus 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 two plus three five x two, ten minus nine that means one, तो एक्स टू की वैल्यू आ गई हमारे पास वन बाय फाइव। तो यहाँ पे देखते हैं वन बाई फाइव, हाँ आ रही है हमारे। अब एक्स वन की भी निकाल लेते हैं, किसी भी एक में पुट कर देते हैं, फॉर एग्जाम्पल ऊपर पुट कर देते हैं x one plus two x two is equal to ten, x one plus two one by five upon ten. तो एक्स वन हमारा आ गया ten minus two by five, ये पॉजिटिव है ना, उधर जाके बन गया नेगेटिव। तो इसका एल सी एम लेते हैं, फाइव टेन ज़ा fifty minus two upon five, that means forty eight by five. तो ये वैल्यू हमारी आ गई एक्स वन की। आपने ये सभी वैल्यूज वहां पे पेपर में निकाल के दिखानी है, तभी आपकी ये डायग्राम बनेगी। तो हमारी वैल्यूज आ गई। अब हम निकालते हैं इसका क्वेश्चन। तो हमारे पास एफ गिवन है seven x one square plus nine x one five x two square. इसके लिए भी हमें क्या यूज करना पड़ेगा, बॉर्डर्ड मैट्रिक्स। बॉर्डर्ड मैट्रिक्स क्या होता है, zero F one F two F one F F one one F one two two one two two. तो इनकी वैल्यूज तो सेम होते हैं, पहले तो इनको निकालते हैं। सो एफ वन होता है curl F upon curl x one, इसका डेरिवेटिव, फिर डबल डेरिवेटिव किया तो सीधा फोर्टीन, ऐसे सिंगल डेरिवेटिव किया ten x two, double derivative किया तो टेन बन गया। उसके बाद हम वन टू टू वन निकालते हैं। वन टू टू वन मतलब curl square F upon curl x one curl x two, ये तो हमें पता है कि क्या आ जाएगा, सीधा जीरो आ जाएगा, क्योंकि अगर इसका डेरिवेटिव करेंगे with respect to x two तो ये सीधा आ गया जीरो। ऐसे इसका with respect to x one करेंगे इसका तो ये भी आ जाएगा जीरो, तो यहाँ पे आ गया जीरो। अब हमने निकालना है वन वन, वन वन हमारा आ गया फोर्टीन, टू टू आ गया हमारा टेन, one two two one हमारा आ गया जीरो। तो सभी की वैल्यूज वहां पे पुट कर देते हैं, तो हमारे पास ये मैट्रिक्स आ गया। यहाँ पे एफ वन का मतलब क्या है, फर्स्ट डेरिवेटिव जो ये है इनका होगा डबल डेरिवेटिव, तो सबकी वैल्यूज पुट कर दी। डी वन होता है हमारा टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स, इसको कंसीडर कर लिया।
अब ये इसका एल सी एम देखो, zero into fourteen zero minus इसका करेंगे मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे बन गया minus fourteen x one plus six square, तो ये भी less than zero. D two मतलब थ्री क्रॉस थ्री का डिटर्मिनेंट, डी वन का मतलब होता है टू क्रॉस टू का डिटर्मिनेंट और डी टू का मतलब होता है थ्री क्रॉस थ्री का डिटर्मिनेंट। तो हमारे पास ये भी नेगेटिव आ गया, तो हमारा दोनों से क्लियर हो रहा है कि हमारा फंक्शन क्या है, convex है, क्योंकि हमने डेफिनेशन में किया है कि अगर डी के हमारा लेस है तो वो होगा क्वासी convex, अगर डी वन लेस देन, अगर डी टू ग्रेटर देन या डी एन लेस देन अगर पॉजिटिव है, अगर D n greater than even है, बस आपने दो याद रखनी है, D one less than zero, D two greater than zero है, तो हमारा फंक्शन क्या होगा, क्वासी concave. सो यहाँ से क्लियर हो रहा है कि हमारा जो फंक्शन है वो क्या आ रहा है, क्वासी convex आ रहा है। अब हमने इसका ऑप्टिमल सोल्यूशन फाइंड करना है। ऑप्टिमल सोल्यूशन का मतलब पॉइंट्स फाइंड करने हैं। पॉइंट्स तो हमने पहले भी निकाल लिए, forty eight by five, one by five. अब हमने चेक करने की ऑप्टिमल सोल्यूशन दे रहे हैं या नहीं दे रहे। Since the given problem of maximum, क्योंकि हमारी जो प्रॉब्लम है वो किसमें गिवन है, मैक्सिमम में गिवन है, तो इसका मतलब ये हमारा क्या है, quasi convex on compact polyhedron set S. ये हमने थ्योरम की थी, थ्योरम नंबर थ्री जो पेज नंबर सिक्स नाइन्टी सेवन पे है। ये थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका रिजल्ट हमने काफी थ्योरम्स में किया है। और ये हमें क्या देती है, इस इसमें जो हमारा प्राइमल प्रॉब्लम है, चाहे मैक्सिमम हो चाहे मिनिमम हो, क्योंकि हमने दोनों थ्योरम्स कर ली ना, मैक्सिमम वाली भी कर ली, मिनिमम वाली भी कर ली। ये देखो थ्योरम थ्री में हमारी प्रॉब्लम मैक्सिमम में है, तो हम ऑप्टिमल सोल्यूशन हमारी जो एग्जिस्ट करती है और at least one of the extreme points होता है एस में। ऐसी हमने मिनिमम में भी किया है प्रॉब्लम, जो हमारी थ्योरम नंबर सिक्स है। इसको हमने सेम थ्योरम नंबर जो थ्री है उसी की तरह पहले आपने लेमा बना के इसको प्रूव करना है, फिर उसके बाद मैंने क्या बोला था आपको, ये तीन लाइनें लिख देनी है बस यहाँ तक, तो ये हमारा क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या गिवन है कि अगर, सॉरी ये वाली नहीं है हमारी, ये है हमारी मिनिमम में भी हमें जो हमारा प्राइमल प्रॉब्लम है वो भी एग्जिस्ट करता है और अकर करता है at least one of the extreme points of S. अगर हमारी प्रॉब्लम चाहे मैक्सिमम में हो चाहे मिनिमम में हो, तो हमारा जो प्राइमल प्रॉब्लम है वो एग्जिस्ट करता है और अकर करता है। हमारे पास क्या आता है, at least one of the extreme points. और यहाँ पे हमारा फंक्शन होता है डिफरेंशिएबल सूडो convex फंक्शन, और मैक्सिमम में हमारा फंक्शन होता है Quasi convex function, बस इसमें चेंज है। क्वासी convex फंक्शन पीछे क्या था, डिफरेंशिएबल सूडो convex फंक्शन। अब हम अपनी एग्जांपल देखते हैं। ये देखो हमारी प्रॉब्लम किसमें गिवन है, मैक्सिमम में गिवन है, तो मैक्सिमम में हमारा फंक्शन क्या होना चाहिए, क्वासी convex. तो क्वासी convex है तो सीधा हमने लिख दिया रिजल्ट। अगर आपको ये एग्जाम्पल एट मार्क्स में आती है तो आपने सीधा इसका रिजल्ट लिख देना है। अगर आपको ये एग्जाम्पल एटीन सिक्सटीन मार्क्स में आते हैं तो एज ए लेमा इसको प्रूव करना है। वैसे तो ज्यादातर क्या आता है, ये थ्योरम आएगी, ठीक है, प्लस एग्जाम्पल नंबर एट आएगी, तो ये दोनों मिला के हमारा बन गया क्वेश्चन सिक्सटीन मार्क्स का। ऐसे हमारे पेपर्स में आते हैं, एक थ्योरम उसके साथ ही एग्जाम्पल जो इसके साथ रिलेट करती हो, ऐसे सभी पेपर्स में आएगा। जैसे spec linear algebra function analysis सभी में ऐसी आता है। पहले तो थ्योरम आ जाएगी, जो उसके साथ रिलेट वाली एग्जाम्पल है वो आ जाएगी, दोनों को मिला के ये एग्जाम्पल क्वेश्चन हमारा सिक्सटीन मार्क्स का बन जाता है। नाउ अब हमारा ये ऑप्टिमल सोल्यूशन एग्जिस्ट करके एफ ऑफ जीरो जीरो पे वैल्यू हमारी जीरो आ रही है, क्योंकि हमने पुट करके देखते हैं एफ ऑफ एक्स हमारे किसके इक्वल है, seven x one square six x one plus five x two. Values put करेंगे तो सीधा जीरो। ऐसी ये हमने पॉइंट्स पहले भी निकाले एक्स वन एक्स टू के, अब हम फंक्शन में पुट करके देखते हैं कि क्या वैल्यू आ रही है। तो सेवन एक्स वन की वैल्यू है फोर्टी एट बाय फाइव का square plus six one by five, नहीं फोर्टी एट बाय फाइव, उसके बाद हमारे पास है प्लस फाइव एक्स टू का square, that means one by five का स्क्वायर। सो यहाँ पे कैलकुलेटर यूज करते हैं, सो मल्टीप्लाई करते हैं, forty eight multiply forty eight, forty forty eight multiply forty eight, उसके बाद गिवन है मल्टीप्लाई सेवन, तो मल्टीप्लाई सेवन, उसके बाद इक्वल टू हमारा आ गया वन सिक्स। आप आपने पेपर में ध्यान रखना है कि आपने साइंटिफिक कैलकुलेटर नहीं लेके जाना है, पेपर में ये अलाउड नहीं है, आपने ओनली सिंपल कैलकुलेटर लेके जाना है। ये देखो हमारा साइंटिफिक कैलकुलेटर है ना, ये पेपर में अलाउड नहीं है, तो आपने ध्यान रखना है। Six multiply forty eight equal to one two eight eight upon five, five as it is, five five ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव आ गया हमारा एल सी एम। उसके बाद ये भी एज it is, प्लस इसको फाइव के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं नीचे one four four zero plus five. तो सभी को प्लस करके देखते हैं। अब पहले आ रहा है one six one six one two eight plus one four four zero plus five, ये आ गया seventeen five seven three upon क्या चल रहा है ट्वेंटी फाइव। अब इसको डिवाइड कर देते हैं ट्वेंटी फाइव के साथ, seven zero two point nine two, तो ये हमारी वैल्यू सेम आ गई seven zero two point nine. अब हमने ये दोनों वैल्यूज निकालनी है, ये वाली, ये तो हमारी आ गई मैक्सिमम की। अब ये दोनों वैल्यूज कैसे आएंगी, यहाँ पे मुझे लग रहा है गलत किया है क्योंकि हमने फंक्शंस की वैल्यू पुट करके देखी, हमारे पास आ रहा है seven zero two point nine two और मैं यहाँ पे वैल्यू पुट करके देख रही हूँ इसकी वैल्यू सिक्स टू वन आ रही है, तो इन्होंने यहाँ पे गलत लिखा है, इसकी वैल्यू आ रही है सेवन जीरो टू नाइन, इसकी वैल्यू आ रही है सिक्स टू वन। मैंने करके भी देखा है, ये देखो नाइन पुट करना है इस फंक्शन में, पुट करके देखते हैं सेवन क्या है, seven x one square, that means seven bracket लगाई नाइन का square plus six bracket start nine bracket start nine, ये आ रही है equal to six two one, ये देखो सिक्स टू वन आ रही है। अब यहाँ पे निकालते हैं, याद रखना है कि आपने ये वाला कैलकुलेटर नहीं लेके जाना, वैसे तो मुझे यही अच्छा लगता है क्योंकि यहाँ पे वैल्यू पुट करो तो सीधा आंसर आता है जीरो जीरो फाइव फाइव, वैसे तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे ये वैल्यूज क्लियर होती हैं। मेन तो हमें ये चाहिए, ऑप्टिमल सोल्यूशन आ रहा है हमारा इस पॉइंट पे, और सभी में हमने चेक किया कि सबसे मैक्सिमम हमारा किस पे आ रहा है, इसी पॉइंट पे आ रहा है, तो यही हमारा ऑप्टिमल सोल्यूशन आ गया। तो आप इसको अपनी बुक पे नोट भी कर सकते हो। Now next video में हम एग्जाम्पल नंबर नाइन करेंगे जो पंजाब यूनिवर्सिटी में सिक्सटीन में आई थी। Thank you.